क्याम चो विद्यार्थी मित्रों बदा मजामाने खोब सरस विद्यार्थी मित्रों आजी आपने दोरण साथ एकम नंबर 9 समाजिक विग्णान नी अंदर प्रुथ्वी नी आंत्रीक रचिना अने भुमिश्वरूपो ए पाठ विशे आगळ अभ्यास करीशू आपने अगाउना पाठ नी अंदर आपने प्रुथ्वी नी आंत्रीक रचिना अने प्रुथ्वी ना आंत्रीक स्तरों विशे उंडाहन थी अभ्यास करीशू अने साथे साथे खड़को ना प्रकार विशे आपने सरुवात करीशू अने सरुवात मा आपने खड़को ना मु एवा त्रीजा प्रकार विशे आज आपने वाद करीशू अने त्रीजो प्रकार छे रुपान्तरित खड़को तो रुपान्तरित खड़को एटले अगनिकृत खड़को अने जड़कृत खड़को उन्चा ताप माने अने दबाणना काराणे ए खड़को नू रुपान्तरि खड़को कहीं चीए आओ आपने एहीं जोईए अग्निकृत अने जडकृत खड़को उन्चा ताप माने अने अतिसय दबाणना कारणे रुपान तरित खड़को मा फिरवाई जाए छे एना मुख्य उदारणों मा चिक्नी माटी एस लेट मा परिणमे अने चुनानों जे पत आणे रुपान तर थाए त्याने रुपान तरित खड़को कहवा मा आवे छे आई आपने केटलाक रुपान तरित खड़को ना फोटोग्राप्स आपने जोईशू अई विद्यार्धी मित्रों तमें जोईश सको छो रुपान तरित खड़को ना फोटोग्राप्स आई म इस्तार दर्शावामा आवयो छे अवे आ खड़कोनी जी रचना थाए छे एनो मुख्य बाबत तमने बद्दाने समझाई गई हसे तो आ खड़कोनी रचना के विरिते थाए ये आपने अग्निकृत खड़को थी जयारे सरुवात करे अने छेक रुपांतरित खड़को आ खड़को तैयार धवामा चक्कस पद्धती थी आ खड़को एक प्रकार माथी बिजा प्रकारना खड़कोमा रुपांतर थता जाए छे औने आ रिते एक प्रकार माथी बिजा प्रकार माँ परिवर्तन धवानी प्रक्रियाने खड़क चक्र केहवामा आवे छे औने आख खुँ आ खड़क चक्र आ रिते जोडायलू छे जे मां सव प्रथम ए प्रुथ्वीना पेटार मां रहेलो लावा के मेगमा ए ठंडो पड़ता नक्कर खड़कोनी रचना थाए एले अग्निकृत खड़क बने अग्निकृत खड़क टूटता खसाता अने एमा थी कणो पड़ी अने जे स्तरो रचाई अने जे खड़को दबाई अने तैयार थाए एने जड़कृत खड़को अने त्यार बाद ए अग्निकृत अने जड़कृत खड़को उन्चा दबान अने उन्चा तापमानने कारणे बिजा खड़क मां रुपांतर थाए जेने रुपांतर प्रुथ्वी ना पेटाड मां समय जटा 30 उन्चा तापमानने कारणे ए रुपान्तरित खड़को गरम थवा थी औने ओगल वा थी फरिथी पाचो ए मेगमा अथ्वातो लावा ना स्वरुप मां फेरवाए औने फरिथी पाची मेगमा के लावा एना मोड रुप मां आवी जाए औने ए मेगमा के लावा फरिथी ठंडू पड़ता अगनी खुरुथ खड़क बने आप खुजे चकर छे खड़त चकर ए आपने हवे जुए सर्व प्रथम मेगमा मेगमा ए ज्वाडा मोखी विश्पोर्ट थवा थी एना ज्वाडा मोखी ना मोख माथी ज्यारे समय जत्ता ठंडो पड़े ठंडो पड़े अने नकर एवा आगने साइल आपने आकुरुती माँ जुए सके छे ए आगने साइल एले के अगनीकुरुत खड़कोनी रचना थाए ए अगनीकुरुत खड़को ए गसलाई टूटी अने पची हवा पानी के पमन द्वारा एक स्तरो रचाई जे खड़कोनी रचना थाए त्याने जड़कुरुत खड़को अथवा तो आपने प्रस्तर खड़को कहिए छिए अने ए समय जत्ता आगनीकुरुत खड़को औने प्रस्तर खड़को ए बन्ने रुपान तरित खड़को माँ परिणमे जैने आपने आई कार आ या तरित साइल, यहलोके मेटामोरफिक रॉक्स, केवा ओवे चे अन्ये मेटामोरफिक रॉक्स, रूपां तरित खड़को, यह प्रुथवीना पेटार मां, 23 गर्मीना कारणे, फ्रिती ओ JAMESड़े और प्रिती पाच्छों, व्र पाच्छे एना मोड रुप मैग्मा मां पर ते खड़क चक्र तरीके उडखवा माँ आवे छे, आपने अगाउं वाद करी हती तेम आ खड़को ए खुबज महत वना छे, त्यानों महत्त उप्योग सड़को ना निर्मान माटे, मोट्टी मोट्टी इमारतो बनाव माटे, मकान बांतकाम मा आ खड़को नो उप्योग था आपने जोई ए, खनीज एटले के जैविक औने अजैविक पदार थो, गर्मी औने दबाण ने लिदे परिवर्तन पामीने चोककस रासाइनिक मंदारन धारन करे छे, त्याने आपने खनीज कहिए छे, औने आ खनीज कुद्रती रूपे जोवा मरतो पदार छे, जे मान नि निश्चित रासाणिक मिश्रन होई छे, आ खनीजो ए आपना माटे खुबज महत्वना छे, विद्यार्थी मित्रो, आई आपने किटलाक खनीजो ना फोटोग्रापस आपने जोई ए, आई निकल, निकल नाम ना खनीजो नो फोटोग्रापस आपने मुकियो छे, त्यार बाद एनी बाजू मां पलेटीनम विद्धियार्थमित्रों आ बादाजेखनी जो छे ए अती केमती खनी जो छे ए य drop खुबाज महत्व ए आपना रठिक संपतीमा एन्यों खुबाज महत्व रहेलू छे तो आपलेटीनम एे खुबाज मोगी अने किम्ती जवेरातों बनावा माटे यानों उप्योग थाए छे त्यार बाद कलाई तो कलाई नो पन फोटोग्राप्स तमें जोई सको छो नीचे खनीच कोल्सो तो खनीच कोल्सो ए तमें जोई सको छो खनीच कोल्सो ए क्या वपराय छे तो विद्यूत मथकोनी अंदर व अगर आपने जोई है सोनु तो सोनु केटलू किमती छे आपने बद्धात जानियें छे सरस्मजान आलंकारो जवेरातो बनावमा सोनानों उप्योग थाए छे त्यारबाद जसत अने एनी बाजुमा खनीज तेल जे कुद्रती गेस एनुपन निर्मार एनी अंदर थी थाए तो खनीज तेल जेव के पेट्रोल, डिजल, CNG आब दा गेस नुँ निर्मार पन खनीज तेल मा थी थाए छे आब दा खनीजो ए विद्ध्यार्थी मित्रो आपना देशनी आर्थिक संपति गणी सकाए औने आवा खनीजो ए भारत ना जुदा जुदा राज्यों मा थी आ अने आवा कितला किमती खनीजो खनीज तेल, सोनु, चान्दी आ बदा खनीजो युरेनियम, प्लेटीनम आ बदा खनीजो नुँ देशनी आर्थिक संपति मा खुबाज महत्वनु योगदान रहुँ छे अवे विद्ध्यार्थी मित्रो आपने आगण महत्वना एक मुद प्रूधी उपर वस्वात करिए छीे, ए प्रूथी नी सपाटी, एक दम सपाट, क्याम लिस्सी सपाटी जुवा मरती न थी। आपने जोईए, तो कोईक रोड अथवातो रस्ता उपर जैए, तो पन आपने एक सपाट मेदान आधालित, अथवातो सपाट मेदान पीख्य। खड़को मा प्रसारन के आकुंचन थाईने भुप्रूष्ट मा संचलन उद्बवे छे अने परेणा में भू सपाटी पर परवत स्रेणियों, उच्च प्रदेशों, मैदानों अने खीन वगेरे स्वरूपोंनु निर्मान थाई छे आ भु मिश्वरूपोंना निर्मान वीसे आपने आगण अभ्यास करिए तो मृधावरनिय भूतकतीनी गतीने कारणे जे बढ उत्पन थाए छे ते बढने प्रुथवीना आन्तरिक भाग मा जे बढ उत्पन थाए तेने आन्तरिक बढ औने जे बढ प्रुथवीनी सपाटी पर उत्पन्थाए छे, तो प्रुथ्वीना आंत्रीकने बाहिय बढ़नी वाद अही करे लिछे। जैमा आपने जो ये तो के वा प्रकार्न नूबढ तो प्रुथ्वीना पेटाडमा जी आरे उन्चा ताप मांने कारणे आओ धक्धक्तो लावा होये। जैने आपने मेगमा करवा थी अमुक्षमय ए प्रुत्वीनों उपर्णूस्तर ए तोड़ी और एक वेग साथे ए धगदग तो लावा मैगमा एक वेग साथे ए बहार निकड़ी आवे त्यारे त्यानों ए कोई भूमी भाग ए उपसी आवे अथवा तो उंचा परवतिय स्वरूपे अथवा तो अनि ए परवतिय स्वरूप मा नेर्मान पामे आपनी पुरुत्वी पर आपना भारत देश नी आपनी वात करिये ते आपने भारत गौणवाना लेंड प्रदेश नो एक भाग हतू अनि जे समय जता आस्ती गणा वर्सों, हजारों वर्सों पहला आवों ज्वाला मुखी विश्पोट थता, ए आपना भारत मा जे उत्तरे आवेल हिमालय परवत माला, ए पन एक आजवाला मुखी परवत स्वरूपे, एक गेंड परवत नी रचना थायली छे, औने एनू निर्मान पन आंतरिक बढ़ने कारणे आ परवत नु निर्मान थायल छे, ज्या हिमालय अ त्यारे हाल मा जे आपनो हिमालय परवत छे, त्या पहला भुतकार मा त्या थिस समुद्र नामनो सागर हतू, औने ते आवा ज्वाडा मुखी विश्पोट ना कारणे, आजे ए स्थर ए हिमालय परवत मालास्वरूपे आपने जोई सकीये छीए, तो आ ज्वाडा मुखी साथे साथे भुकम्प, जे आपना पाठे पुष्टिक नी अंदर जे आ भुतक्ती, एवो सब्दा आपवा मा वेलो छे विद्ध्यार्धिमीतों, तो आ भुतक्ती एटले शू, तो आपनी जे ब्रुदावरण छे, आपनों जे भुमी भाग छे, तो ए भुमी भाग ए त तत आ प्लेटों ए एक बिजाथी दूर गती करती रहे छे, एक बिजानी नजी आवती रहे छे, औने क्यांक आ प्लेटों वच्चे खुबच धड़ाका साथे, एक बिजा साथे अथडाए छे, औने अथडावा थी, एनों जे दुजारी, ए प्रुद्विना पेटाण मा आ प्लेटों अथडावा थी, एनी दुजारी नों एहसास आपणने आ सपाटी उपर धाये छे, जैने आपने भुकम कहिये छे, क्यांक क्यांक प्लेटों एक बिजाथी दूर जाए, खस्ती जाए, तो क्यांक फाट खिरनी पन रचना थैली जुवा मडे छे, तो आ भुकम विशे, अथवा तो आ भुतक्तियों विशे, तम्मे आगणना दोरणों मा घणो एवो अभ्यास करवाना छो, एले आजे आपने आ बाबते आटले सुदी आपने राखिये छे, तो विद्यार्धी मित्रों आपने भुकम औने ज्वाला मुखी विशे, आजे साब्दिक व तमे जे विश्तार मा वस्वाट करो छो, ते विश्तार के जिल्ला मा थी मडियावता खनी जोनी यादी तैयार करो, त्यार बाद भारत ना रेखांकित नक्सामा जुदा जुदा खड़को धरावता विश्तार रूड संगना द्वारा दर्शावो, तो विद्यार्धी मित प्रफ्राइब से प्रफ्राने लिए स्षलाइब, दिए लिए भीकार आधार विए और देशने वियुट्टी और भी टूर्थती हूँ इस जे लिए ऑ्र स्थलाइब, टिए स्टेशने लिए 8 अवंगर AND रिए अधार, लिस विए टर लिए लिए ठीचने लिए ऑपार, टो अझा हुआ जलेबी हैं। फैन विल था समाट वरे जलेबी उसी। आप खेसंदेबी लेडी स्क्रम जलेबी, यह उताव चैहलो वर फ्ली क्या जलेबी हैं। विलस्के स्वपृ इस में हैं। विल leज लेगी डिलेबी स्वेर गलेबी हैudड से fat si इस जलेबी, वाव, seven at one blow, I am very brave. The king heard about Gopal. He called him and said, Gopal, you are a brave boy. Did you really kill seven at a blow? Yes, your majesty, I did. You know, there are two cruel giants in our kingdom. They trouble people. There is no one to catch or kill them. Did anyone try to catch them before? Yes, many people tried, but they failed. You are brave. You killed seven at a time. The giants are only two. Kill them and I will give you a rich reward. Gopal knew he was not able to catch or kill giants. But the king and the people had high hopes from him. He thought for a long time. Then he went out in search of the giants. He wandered here and there. He roamed in the mountains and valleys. But he failed. After some days, he was going through the forest. He saw the giants there. They were under a tree. Gopal was scared. He said to himself, Oh, the giants are really huge. They look cruel too. The task is really tough. I can't fight with them. He thought for a while. I will try. He said to himself, He threw some stones at them and hid himself behind a tree. One giant got up and asked the other, Did you throw stones at me? No, I didn't. You did it. Why did you throw stones at me? I did not do anything. You threw the stones at me. They began to fight. They fought fiercely and killed each other. Children, I hope you have enjoyed the story. The same story is given in your textbook. It is in activity 3. In your textbook, open the page number 16. Now, I am reading the story. You have to listen attentively. Once upon a time, there was a young boy named Gopal. He liked jalebis very much. One day, he bought some fresh jalebis. He put them in a dish. After a while, he saw flies buzzing over the jalebis. Go away, dirty flies! He shouted, but they didn't. He killed seven flies at one blow. He said to himself, Wow! Seven at one blow? I am very brave. The king heard about Gopal. He called him and said, Gopal, you are a brave boy. Did you really kill seven at a blow? Gopal said, Yes, your majesty. I did. The king said, You know, there are two cruel giants in our kingdom. They trouble people. There is no one to catch or kill them. Gopal asked, Did anyone try to catch them before? The king replied, Yes, many people tried, but they failed. You are brave. You kill seven at a time. The giants are only two. Kill them and I will give you a rich reward. Gopal knew he was not able to catch or kill giants. But the king and the people had high hopes for him. He thought for a long time. Then he went out in search of giants. He wandered here and there. He roamed in the mountains and valleys. But he failed. After some days, he was going through the forest. He saw the giants there. They were under a tree. Gopal was scared. He said to himself, Oh, the giants are really huge. They look cruel too. The task is really tough. I can't fight with them. He thought for a while. I will try. He said to himself. He threw some stones at them and hid himself behind a tree. One giant got up. and asked the other. Did you throw stones at me? The other replied, No, I didn't. You did it. He shouted. Why did you throw stones at me? The first giant replied, I did not do anything. You threw stones at me. They began to fight. They fought fiercely and killed each other. Children, Now look at the page number 17. Answer the following questions. Now we will do this exercise. Are you ready for that? So, I am reading the first question. You have to give me answers. What did Gopal like to eat? The answer is Jalebi. Option A is the right answer. Let's see the second question. Which insects were buzzing over the Jalebi's? The options are ants, flies, mosquitoes, honeybees. What is the right answer? Yes. Right answer is flies. Option B, flies is the correct answer. Let's see the third question. Who killed the giants? The options are the king, Gopal, a lion. Children, they killed each other. So, what is the right answer? The correct answer is they killed each other. Now last question. Was Gopal brave or clever? How can you say that? Children, think for a while and give me the answer. Gopal was clever. Because he knew that he was not able to fight with giants. So, he used trick and killed the giants. Now turn the page. We will do the next exercise on page number 18. Listen carefully. VARTA Design. The achtergration version of the eagle-e warner four of finds himself in the 3rds house is thectuaalice-style and the mantle moon-on-wesherat. The number 1 in 2nds house is the shooter-style. The sixth one in 3rds house is the orncl gorilla. French cars, C 있다고, derive the eagle-ili Нaliba, theu-style-style code is the scripture-style and the- temporada. तो सम्झी गयाने? Now, I am reading the sentences. Listen carefully. The first sentence is, The king asked Gopal to kill the giants. Second sentence is, Gopal killed seven flies at a blow. The third sentence is, The giants died. The fourth sentence is, The giants fought with each other. And the fifth sentence is, Gopal threw some stones at the giants. Second sentence, Gopal killed seven flies at a blow. It will come first. So, write first number in your text book. Let's check, Which come second? Children, The first sentence, The king asked Gopal to kill the giants. It will come on second number. Okay. Which sentence will come on third? Sentence fifth, Gopal threw some stones at the giants. Sentence number five will come on third number. Sentence fourth, The giants fought with each other, Will come on fourth number. So, The sentence three will come on last. The giants died. Sentence three will come on fifth number. Have you done your task? Children, I hope you have enjoyed the story.